इस अप्लिकेशन में किया क्या है सो सिम्पल यह पूरा जाहां कुछ नहीं है एक प्रोड़क्ट मॉडल बनाया थिक है उसके लिए दो एक यह लिखिए है इस आप्रड़क्ट और अड़ प्रोड़क्ट ठीक है और उसके बाद यहां हम लोग डेटाबेस का configuration कर रहा है जो कि हमारा local database है ठीक है इसको भी run करके देख लगते हैं ठीक है इससे होगा इसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे यह हमारा local database है इतना तुमें यह ध्यान रखना और local database का username root है और password empty है database का नाम deployment है और यह हमारे local computer पर चल रहा है और port 33006 तो बस इतना ही तुम्हें इसका idea रहना चाहिए उसको बद फिर आगे देखते हैं तो यह है उसका database को कि डेटाबेस में कुछ records होंगे कुछ नहीं है चलो बढ़िया है क्योंकि हम लोगने create लिऊच किया वहां तो यह स्वेगर का API localhost यह तुम्हें पता ही है तो अभी हमनों कुछ data create करें यहां से तो try now to click किया ठीक है तो यहां को data create हुआ है और इससे हम लोगने data महा लिया okay get all product ठीक है तो यहां तुम्हारा data आ गया ठीक है यहां तक तो तुम्हें पता है सही है अब हम अभी local database यूज करें अभी हम online database जो हमारा EC2 server पर उसको यूज करेंगे तो इसके लिए अगर तुम देखना चाहो तो यह रहा है उसका IP यह हम अपने अप्रिकेशन में जाएंगे और यहां configure करतेंगे इसको यूजर नेम को जगा यूजर नेम तुम कुछ भी रह सकते हैं इसे रण करते हैं तो अगेन क्राश्ट हो गई है और देखा है क्यों के पाउच करते हैं